National pension system में या कहें NPS में आपका निवेश हो रहा है, इसमें से एग्जिस्ट कैसे करते हैं? यहाँ पर अगर कभी ज़रूरत हो गई तो क्या आकस्मिक रूप से फंड निकालने की कोई व्यवस्था है? कैसे निकलेगा फंड, कितना फंड मिलेगा? और मैं स्कीम अच्छी नहीं लग रही, मैं स्कीम से बाहर होना चाहता हूँ, अगर मुझे कुछ हो गया तो मेरे पैसों का क्या होगा? अगर आपके अंदर ये सारे सवाल आ रहे हैं तो आज की पाठशाला आपके लिए ही है। यहाँ पर वीडियो लंबी ना हो जाए इसलिए हम दो भाग में इस पर बात करेंगे। पहले पार्ट में हम इसकी एग्जिट process पे बात करेंगे कि स्कीम से आप बाहर कैसे निकल सकते हैं, कौन से शर्तें हैं। दूसरी बात करेंगे कि अगर स्कीम में बने रहना चाहते हैं और आकस्मिक जरूरत के लिए आप partial withdrawal करना चाहते हैं, आंशिक आहरण करना चाहते हैं, तो वो कौन सी शर्तें होंगी और वो process क्या होगी। और जो मेरे एक्सपीरियंस हैं Exit process को लेकर या partial withdrawal को लेकर मैं आपके साथ शेयर करूंगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं कुंवर जयंत सिंह आपके अपने चैनल फाइनेंस की पाठशाला में आप सभी का स्वागत करता हूं। यहां पर हम फाइनेंस की नॉलेज लेकर Financial Freedom की ओर अपने कदम आगे बढ़ाते हैं। दोस्तों यहाँ पर मैं फाइनेंस से संबंधित डिफरेंट टॉपिक्स पे वीडियो लाता रहता हूँ, चाहे वो स्टॉक मार्केट के हो, चाहे इंश्योरेंस के हों, चाहे आपके गवर्नमेंट के डिफरेंट स्कीम्स के हों। तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन बटन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे मेरे आने वाली लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। यहाँ पर हम फर्स्ट पार्ट की बात कर लेते हैं Exit process की। सेकंड में हम withdrawal process की बात करेंगे, जिसका लिंक में मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां पर जाकर आप partial withdrawal को भी समझ सकते हैं। तो Exit के लिए पहले शुरुआत करते हैं कि इसका मॉनिटरिंग कौन करता है, रेगुलेशन कौन करता है। जैसे आपके इंश्योरेंस की इरडा करती है, स्टॉक मार्केट की सेबी करती है, वैसे ही आपके पेंशन की PFRDA करती है, जिसके कहते हैं pension fund regulatory and development authority. यह 2003 में स्थापित की गई। PFRDA ने अपने स्थापित होने के बाद से कई रेगुलेशन बनाए पेंशन को लेकर। तो यहाँ 2003, 2009, 2011, 2013, 2015, 2020, 21, तो हम उन सारे संशोधनों पर बात नहीं करेंगे। हम बात करेंगे कि 2021 में अब Exit process क्या है। अगर हम NPS scheme से बाहर निकलना चाहते हैं तो वो कौन सी तीन शर्तें होंगी, जो conditions होंगी जिनसे हम NPS के से बाहर निकल सकें। तो बात कर लेते हैं, तीन तरीके हैं यहाँ से NPS से बाहर निकलने के, निकासी के। पहला है आपका अपान सुपर एनुएशन, दूसरा तरीका है आपका Premature exit और तीसरा है आपका upon death of the subscriber. अब हम लोग बात कर लेते हैं कि अपान सुपर एनुएशन। अपान सुपर एनुएशन अर्थात अधिवासिता की आयु पर पहुंचने पर, जब यहाँ पर आप 60 वर्ष या आपका जो भी रिटायरमेंट हो यहाँ पर पहुंच जाते हैं, यहाँ पर जो भी आपका कंट्रीब्यूशन, आपके एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन होता है, मार्केट ग्रोथ होती है, वो आपका संचित धन होता है।
तो यहाँ पर अपने संचित धन से आपको 40 परसेंट राशि निकाल कर उसे एनुइटी परचेज करनी होगी, जिससे आपको मंथली पेंशन मिलेगी। और 60 परसेंट राशि आप चाहें तो लमसम withdrawal कर सकते हैं। चाहें तो आप पूरे 100 परसेंट राशि पर भी पेंशन खरीद सकते हैं, ये आपके ऊपर निर्भर करता है, लेकिन मिनिमम 40 परसेंट आपको एनुइटी परचेज करनी ही होगी। अब बात कर लेते हैं, यहाँ एक और कंडीशन दी गई है कि अगर आपका कॉर्पस पाँच लाख से कम है, उस कंडीशन में आप चाहें तो पूरा पैसा एक साथ लमसम withdrawal कर ले सकते हैं। यहाँ पर आपको पेंशन खरीदना कंपलसरी नहीं है। अगर आप चाहें तो NPS में 60 वर्ष होने के बाद भी तीन साल तक अपनी निकासी को स्थगित कर सकते हैं। और NPS में अगर निवेश करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर रिटायरमेंट होने होते समय अपना पैसा निकाल लें और फिर से आप चाहें तो सामान्य नागरिक की तरह सत्तर वर्ष के आयु तक निवेश करते रह सकते हैं। ये कंडीशन होती गवर्नमेंट एम्प्लॉय के लिए। और अगर कोई सामान्य नागरिक है भारत का, उसने NPS में निवेश किया है तो वो तो सत्तर वर्ष की आयु तक निवेश में बना रह सकता है। अब बात कर लेते हैं कि प्री मेच्योर exit, अर्थात मैं अगर साठ वर्ष की आयु पर न पहुँचूँ, इससे पहले ही मैं स्कीम से बाहर निकलना चाहूँ तो उसके लिए कौन सी शर्तें हैं। तो आप देख सकते हैं कि आपका जो भी साठ वर्ष की आयु है या आपकी अधिवासिता आयु है, यहाँ पर पहुँचे पहुँचने से पहले अगर आप इस स्कीम से बाहर निकलते हैं तो आपका जो संचित कॉर्पस होगा उसका 80 परसेंट आपको यूटिलाइज करना होगा यहाँ पर एनुइटी परचेज करने पर, जिससे आपको रेगुलर मंथली पेंशन मिलेगी। बाकी जो आपके 20 परसेंट है उसे आप चाहें तो लमसम withdrawal कर सकते हैं। Premature exit की process आप NPS में जब दस सवा साल निवेशित रहते हैं तभी आप कर सकते हैं, अर्थात आपको कम से कम NPS में 10 साल तक अपना अंशदान देते रहना होगा। यहाँ पर यह बाध्य नहीं किया गया है कि आप अपना 20 परसेंट निकालें ही, आप चाहें तो निकाल सकते हैं, नहीं तो आप चाहें 100 परसेंट का ही पेंशन ले सकते हैं। अब बात की गई एक और कंडीशन पर कि अगर आपका कॉर्पस दो लाख पचास हज़ार से कम है, उस स्थिति में आप अपना लमसम withdrawal कर सकते हैं। आपको यहाँ पर पेंशन लेने के लिए बाध्य नहीं किया जा रहा है। हाँ, चाहे तो आप उस दो लाख पचास हज़ार से भी पेंशन खरीद सकते हैं। तो मैंने पेंशन को लेकर भी अपने वीडियो में बात की हुई है कि कैसे आप पेंशन ले सकते हैं, आपको कितनी पेंशन मिल सकती है, किस स्कीम में आप पेंशन के लिए जा सकते हैं, तो आप वो सारे वीडियो देख सकते हैं। Playlist में उन सारे वीडियो का लिंक उपलब्ध है। अब हम लोग बात कर लेते हैं अपान डेथ ऑफ subscriber. यहाँ पर अगर अभिदाता की साठ वर्ष से पहले ही मृत्यु हो जाती है तो उस कंडीशन में क्या होगा, तो यहाँ पर जिक्र किया गया है कि पूरा जो कॉर्पस होगा वो नॉमिनी आपका जो कानूनी उत्तराधिकारी होगा उसे अधिकार होगा कि वो एक साथ उसे withdrawal कर सकते हैं।
यहाँ पर एक कंडीशन और दी गई है कि वो चाहे तो एनुइटी सर्विस प्रोवाइडर के माध्यम से कोई भी एनुइटी स्कीम लेकर पेंशन ले सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कि Premature exit की process हो या आपका अपान सुपर एनुएशन, ये कैसे करते हैं। जब आप रिटायरमेंट होते हैं तो उससे छः महीने पहले ही आपके पास एनएसडीएल से एक मैसेज आ जाता है कि आपका यहाँ पे क्लेम आईडी जनरेट कर दिया गया है और आप अपनी रिटायरमेंट की process यहाँ पर शुरू कर सकते हैं, यहाँ पर NPS से एग्जिट की process शुरू कर सकते हैं। वो process आप अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं तो आपके डीडीओ, जो भी आपके ट्रेजरी ऑफिसर हो या फाइनेंस एंड अकाउंट ऑफिसर हो या आपका पीओपी हो, जिस जो बैंक भी हो सकता है, इसके माध्यम से पूरी process कंप्लीट की जाएगी। यहाँ पर ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों process साथ साथ चलती रहेंगी। अब बात कर लेते हैं कि अगर आप प्राइवेट सेक्टर के एम्प्लॉई हैं या आप कोई भी एम्प्लॉई नहीं है, आपने स्वयं ही निवेश इसमें शुरू किया है, तो यहाँ पर आप ई NPS के माध्यम से अपनी सारी process कर सकते हैं। ये सारी process ऑनलाइन होंगी। दूसरी कंडीशन Premature exit तो सेम है दोस्तों, अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं या कॉर्पोरेट सेक्टर एम्प्लॉय हैं तो आप अपने डीडीओ जिसे पीओपी कहते हैं उसके माध्यम से करेंगे। और यहाँ पर आप ऑनलाइन भी रिक्वेस्ट डाल सकते हैं, लेकिन दोनों process साथ साथ चलेगी क्योंकि आपका जो डिडक्शन का पार्ट है वो सारा process आपके डीडीओ के माध्यम से हो रहा है। इसी process में पीओपी का बहुत बड़ा रोल होता है, तो यहाँ पर आप अपने पीओपी से संपर्क कर सकते हैं और सारी process वहाँ से आपको कंप्लीट करनी होगी। ऑनलाइन में आप इन्हें रेगुलर मॉनिटर कर सकते हैं और साथ में वहाँ पर ही आप अपने लिए एक pension scheme का चुनाव भी कर सकेंगे। आपको कौन सी pension scheme लेनी चाहिए इसके लिए मैंने अलग से एक वीडियो बनाया है, वहाँ जाकर इसे समझ सकते हैं। partialwithdrawal के बाद मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में करूँगा, उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, आप वहाँ जाकर partialwithdrawal को भी समझ सकते हैं। इस चीज़ process को लेकर कोई भी आपके कमेंट या सुझाव हो तो मुझसे ज़रूर शेयर कीजिएगा। आपको ये वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी तो इसे लाइक ज़रूर कर लीजिएगा। फिर से आपसे एक बार रिक्वेस्ट करूंगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों, बेल आइकन बटन को प्रेस कर लीजिए। चलिए दोस्तों, मिलते हैं किसी और पाठशाला में ऐसी ही फाइनेंस की नॉलेज के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।